हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Canada के अंदर मैंने MacBook Pro 14 inch सिर्फ बाईस सौ डॉलर में कैसे लिया है, जबकि वो रिटेल करता है three two double nine dollars का। तो आओ इस वीडियो में चल के आपको सारा बताता हूं। और एक मिनट एक मिनट एक मिनट, प्रूफ के लिए आप ये भी देख लो, ये रहा मेरा MacBook Pro का डब्बा, ये रहा MacBook Pro की ब्रांडिंग और ये रहा मेरे आगे MacBook. ठीक है, इसके अंदर आप MacBook Pro देख सकते हो, ये Pro है, Air नहीं। तो ये आपके आगे रहा MacBook भी। अब चलते हैं MacBook मैंने लिया कैसे। तो देखो यहाँ पर जो भी सबसे सस्ते सस्ता MacBook है at the time of recording, वो स्टार्ट होता है चौबीस सौ डॉलर्स प्लस टैक्स। अब मैंने क्या किया, मैं गया फेसबुक मार्केट प्लेस पर और मैंने वहां पर सर्च किया MacBook। MacBook सर्च करने के बाद मुझे वहां पर एक तो यूज मैक आ रहे थे और एक सील पैक आ रहे थे। अब सील पैक मैक्स थे, वो क्या करते हैं, शॉपकीपर्स होते हैं, लोकल शॉपकीपर्स आपके मॉल में, आपके प्लाजा में, वो सेल कर देते हैं। बट वो कहते हैं कि हम आपको विदाउट टैक्सेस में दे देंगे, यानी कि बिल नहीं देंगे, या फिर आपको सौ दो सौ डॉलर सस्ता दे देंगे। अब एक तो ऑप्शन थी यूज्ड की, उसको कर दिया एलिमिनेट। अब आगे शॉपकीपर्स, तो मुझे शॉपकीपर से नहीं लेना था क्योंकि सौ दो सौ डॉलर कम थे और उतने कम के पीछे बिल ना बनवाना एक समझदारी नहीं है। अब what I did after scrolling a bit, मैंने नोटिस किया वहां पर लिक्विडेशन सेंटर्स भी हैं जो कि सील पैक MacBook दे रहे हैं। अब जान लेते हैं कि ये लिक्विडेशन सेंटर्स होते क्या है। अब मान के चलो आपने अमेज़न से कुछ मंगवाया है और आपने अमेज़न को वापसी कर दिया, चाहे वो चीज न्यू थी, अगर आप उसे खोल चुके हो तो वो पुरानी बन जाती है, राइट। अब वो पुरानी बन गई है तो अमेज़न वाले क्या करते हैं, पैलेट्स बनाते हैं, यानी कि बॉक्सेस, और वो उसे सेल कर देते हैं एज इट इज. अब जो लिक्विडेशन सेंटर्स होते हैं वो खरीद लेते हैं एंड देन वो उसे सेल करते हैं आगे। अब लिक्विडेशन सेंटर के अंदर और भी चीजें आती हैं। लेट से अगर कोई MacBook जब्त हो गया है या फिर उसे कोई कंट्री से लाया है, किसी ने शिप करा है, उसके टैक्सेस नहीं भर रहे हैं, तो उसे सीज करके उसकी बिडिंग करके सेल कर देते हैं मार्केट में। अब जो खरीदार होते हैं वो ऐसे लिक्विडेशन सेंटर वाला ही होते हैं। तो अब जो मेरा ये MacBook था, MacBook 14 inch, इसको मैंने लिक्विडेशन सेंटर से लिया है बाईस सौ डॉलर्स के अंदर, और ये सील पैक था और साथ ही साथ मैंने सील तोड़ी थी और जैसे ये एक्टिवेट हुआ तो उसकी एक्टिवेशन डेट भी मैंने चेक कर ली थी। तो बस वही बात है, अगर आप MacBook खरीदने जा रहे हो तो make sure Facebook market place पर जाओ, या फिर कोई भी अगर महंगी एक्सेसरी है, आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स है, फ्रिज, माइक्रोवेव, आपको लिक्विडेशन सेंटर मिलेंगे, वो साफ के साफ मेंशन करके देते हैं कि क्या ये प्रोडक्ट यूज्ड है, अनयूज्ड है, ओपन बॉक्स है। वहां पे जाओ, उनसे नेगोशिएट करो। अब नेगोशिएशन के अंदर भी आपको तरीका बता देता हूँ। लेट्स से उन्होंने आठ सौ डॉलर बोला है किसी आइटम का, तो अब ऐसा नहीं है आठ सौ का दो सौ कोट कर रहे हो, वो आपको रिस्पॉन्स तक नहीं देगा। मेक श्योर कि आप ट्वेंटी परसेंट या उससे कम के बारे में नेगोशिएट करो। लेट्स से अगर आठ सौ का है तो आप उन्हें बोल दो सात सौ, 650, फिर नेगोशिएशन करके एक अमाउंट डिस्कस कर लो। अब जो मैंने MacBook लिया है उसकी फेसबुक मार्केट प्लेस पर पोस्टिंग थी $2800 की, तो मैंने उनको मैसेज किया $2000। अब उन्होंने कहा the least I can do is $2600। तो मैंने कहा कि I can do is $2100। तो they can say $2500, leave it और टेक इट। सो मैंने उनको बोला, टेक्स्ट में अच्छे से फ्रेम किया कि $2200 is the maximum I can give, please understand I am paying you up in all front, I am not taking this laptop on A E M I, so 2200 is all I can give. तो ये मैसेज देखने के बाद उन्होंने नो कर दिया। फिर मैंने बोला I am still firm on my offer, if you change your mind please contact me again. तो हुआ क्या, अगले दिन ही उनका मैसेज आ गया, आ जाओ आप MacBook ले जाओ। तो नेगोशिएशन का तरीका आप सीखो। अगर आपको कोई मना भी करता है उनको मेक श्योर कि आप बताओ कि अपने ऑफर पर स्टिल खड़ा हूँ, अगर आपका मन बदलता है मुझे बताओ। तो ऐसे ही मेरे को ये MacBook बहुत अच्छे रेट में मिल गया है। इस रेट के अंदर आपको कहीं नहीं मिलेगा, चाहे आप जापान से मंगाओ, चाहे आप दुबई से मंगाओ, चाहे आप India में टैक्स क्लेम क्यों ना कर लो। बस एक चीज ध्यान रखना, जब आप जा रहे हो तो उनसे पूरा ढंग से क्लियरली पूछ लो क्या ये सील पैक है, क्या ये अनबॉक्स है, क्या चीज है। और उनसे ये भी पूछ लेना कि मैं आपके आगे खोलूंगा, अगर इसकी वारंटी पहले से स्टार्ट हो रखी है तो मैं इसके पैसे नहीं दूंगा। मेक श्योर कि आप सारी चीजें क्लियर कर लो। अब आओ चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने फेसबुक मार्केट प्लेस पर कैसे ढूंढा और आप ऐसे ढूंढ सकते हो।
अब जैसे कि मैं फेसबुक मार्केट प्लेस खोल चुका हूँ, अब यहाँ पर मैं डाल देता हूँ MacBook सील्ड पैक। तो यहाँ पर आप डील्स देख सकते हो, अलग-अलग डील्स आ रही है, अलग-अलग शॉपकीपर है। मेक श्योर कि आप रेटिंग देखो, ढंग से नेगोशिएट करो और आपको यहाँ पर लिक्विडेशन सेंटर्स भी देखने को मिलेंगे, शॉप्स भी मिलेंगी। तो बस वही है, जो सा प्राइस, जो सी लोकेशन आपको सही मिलती है, जाकर नेगोशिएट करो और प्रोडक्ट ले लो। यहाँ पर आपको फिल्टर्स भी दिख जाएंगे, आप देख लो कि आप कितने दूर भी जा सकते हो, तो आप ये सब भी कर सकते हो।
वीडियो कैसी लगी बताना जरा कमेंट सेक्शन में। क्या आप जानते हो Canada के अंदर अमीर कैसे बन सकते हैं? तो राइट वाली वीडियो जरूर देखना, वहां पर जल्दी मिलते हैं।